के एक और वीडियो में आपका स्वागत करता हूँ। दोस्तों, आज एक मैं स्मॉल कैप कंपनी के बारे में बात कर रहा हूँ, जिसके प्राइस में अभी हाल फिलहाल इस साल में काफ़ी आग लगे रहा, लेकिन अभी थोड़ा सा करेक्शन का फेज देख रहा है और अभी बाउंस बैक इसमें प्राइस में आज देखने को मिला। आज के दिन ये प्राइस क्लोज लगभग 10% तेजी के साथ ये क्लोज हुआ है, क्योंकि एक स्मॉल कैप कंपनी है तो आप इसको as a hero to zero का इन्वेस्टमेंट का लेकर इसमें चल सकते हैं। चले तो चांद तक, ना चले तो कुछ खास नहीं। इसलिए मैं कोई किसी भी तरह का इसमें कोई इंडिकेटर वगैरह नहीं लगा रहा हूँ, ठीक है। वो चार्ट के बारे में किसी भी तरह का कोई इंडिकेटर नहीं लगा रहा हूँ। रिसेंट इसने लो बनाया था ये 38 का, आज के दिन में ये प्राइस 10% तेजी के साथ रहा और 44 से ओपन हुआ, 48 तक गया और 47.05 पर क्लोज हुआ। ये बुलिश कैंडल बनने का और प्राइस एक्शन जब देख रहे हैं तो इसने अपने लो को टच नहीं किया ये वाला कैंडल, और यहीं से वापस जंप करके गया। इसका एक रीजन भी है, मैं बताता हूँ कि किस फील्ड की कंपनी है। टेक्सटाइल फील्ड की कंपनी है और अक्सर देखा गया है टेक्सटाइल फील्ड की कंपनियाँ बहुत ही ज़्यादा छोटी होती है, लेकिन अपने शानदार परफॉर्मेंस के दम पे, अपने प्रोडक्ट के दम पे बड़ा अच्छा खासा मार्केट तो अपने शेयर होल्डर को रिटर्न देती है। इस तरह का प्रोडक्ट बनाती है दोस्तों, यार्न बनाती है, प्लास्टिक की यार्न, ठीक है, आप देख रहे हैं इस तरह का यार्न बनाती है। ये इनका मैं ऑफिशियल वेबसाइट पर लेके आया हूँ दोस्तों, जिसका नाम है, कंपनी का नाम मैं यहीं से आपको बता देता हूँ। कंपनी का नाम है FILATEX INDIA, ठीक है, FILATEX INDIA। जब आप इसके होम पेज पर जब जाएंगे, यहाँ से आप इनके प्रोडक्ट में चेक कर सकते हैं, तो यहीं से आपके शेयर के बारे में सारा डिटेल्स यहाँ से आपको मिल जाएगा, ठीक है। यहाँ पर इन्वेस्टर रिलेशनशिप में आप सब कुछ देख सकते हैं कि फिलाटेक्स की आज के दिन में क्लोजिंग प्राइस क्या है दोस्तों। यहाँ पर 9.92% की तेजी के साथ हुआ और लेटेस्ट जो प्रीवियस अनाउंसमेंट था, स्टॉक स्प्लिट हुआ इनका 28 दिसंबर 2022 को ही अनाउंस हुआ था, स्टॉक स्प्लिट का रिकॉर्ड डेट था दोस्तों, ठीक है। अब मैं लेके चलता हूं आपको इनके, अ, फंडामेंटल एनालिसिस पे, ताकि आप एक बार देखें और समझें। दोस्तों देखिए, ये फिना-, FILATEX INDIA का मैं लेके आया हूँ। मार्केट कैप दो हज़ार चौरासी करोड़ का है, यानी बहुत ही छोटी सी कंपनी है। 52 वीक हाई इन्होंने लगाया था 74 का और 52 वीक लो लगाया इन्होंने 79 का, जो कि 10 दिन पहले लगा, उससे आज 10% की तेजी पर है। डिविडेंड यील्ड भी इतनी छोटी कंपनी होने के बावजूद भी 0.21%, क्योंकि फेस वैल्यू दिसंबर में ब-, स्प्लिट हुआ है, अब इनका फेस वैल्यू 1 का है। इंडस्ट्री का पीई जो है दोस्तों वो 9.97 का है और स्टॉक का पीई देखिएगा 8.50 है, यानी इंडस्ट्री के पीई से सस्ते में आपको माल अवेलेबल है। आ, दो बेहतरीन पैरामीटर स्टॉक सिलेक्शन का देखिए दोस्तों, आर ओ सी ई जो है थर्टी पॉइंट फाइव थ्री है और आर ओ ई जो है थर्टी टू पॉइंट सेवन है। ठीक है दोस्तों, डेप्ट टू इक्विटी जब आप देखेंगे तो ऑलमोस्ट निग्लिजेबल है compare to market capitalisation. Earning per share five point seven four seven का है। प्रॉफिट ग्रो जो इनका फाइव साल फाइव ईयर्स का सी ए जी आर है जो फोर्टी सेवन पॉइंट टू है, फाइव और सेल्स ग्रो जो फाइव इयर्स का सी ए जी आर है जो नाइनटीन पॉइंट एट है। प्रमोटर होल्डिंग भी जबरदस्त है, सिक्सटी फोर पॉइंट एट परसेंट का प्रमोटर होल्डिंग है दोस्तों। अब मैं आपको इनके रिटर्न का प्रोफाइल भी दिखा दूं आपको। ये देखिए दोस्तों, पच्चीस जनवरी दो हजार, पच्चीस जनवरी दो हजार तेरह को दो रुपया सत्तर पैसा के आसपास में इनका प्राइस था। मैं यहाँ पर नोट कर लूँ, दो रुपया सत्तर पैसा दोस्तों, ठीक है, दो रुपया सत्तर के पैसा के आसपास में इनका प्राइस था। माइक्रो कैप हुआ करती थी कंपनी, पेनी स्टॉक था। और जब चलना शुरू किया तो दोस्तों देखिए आज के डेट में ऑल टाइम हाई प्राइस को हम सत्तर रुपया को कंसीडर नहीं करते हैं, हम कंसीडर करते हैं आज के प्राइस का जो कि सैंतालीस रुपया अड़तालीस रुपया है। दो रुपया सत्तर पैसा से अड़तालीस रुपया को हम कंपेयर करें तो इन दस सालों में कंपनी ने कितना गुना आपके पैसे को कर दिया, आप जरा कैलकुलेट करके देखिए, बीस गुना से ज्यादा आपके पैसे को कर दिया दोस्तों। और क्या चाहिए स्टॉक मार्केट में इन्वेस्टिंग के रिटर्न आने के लिए, और क्या चाहिए दोस्तों, और कितना परसेंट का रिटर्न चाहिए आपको। और जब इनका हम प्रॉफिट और लॉस पे जाते हैं तो कंसिस्टेंसी देखिए ऑपरेटिंग प्रॉफिट का, देखिए दोस्तों, देख रहे हैं मार्च 2014 में बयालीस करोड़ था और मार्च 15 में बढ़कर 79 करोड़ हो गया, मार्च, अ, 2026 में 84 करोड़ हो गया, 2017 में 130 करोड़ हो गया दोस्तों। उसी के हिसाब से देखें 2019 में 217 हो गया, मार्च 2020 में जब कोरोना का टाइम था 2022 हो गया, मार्च 2021 में तीन सौ सैंतालीस हो गया, मार्च दो हज़ार बाईस में 533 हो गया दोस्तों। इनका नेट प्रॉफिट भी देखिए कैसे कॉन्स्टेंटली ग्रो किया है, ये दो साल बीच को छोड़ दिया तो 2015 में 10 था, 2016 में 26 हुआ, उसी तरह से बढ़ते बढ़ते 41 हुआ, 2018 में हो गया 2060 हो गया, 2019 में 85 हो गया, 2020 में 121 हो गया दोस्तों, 2022 में एक सौ छाछठ हो गया, 2021 में, 2022 में 303 हो गया दोस्तों। क्या ज़बरदस्त कंसिस्टेंसी इन्होंने मेंटेन किया है दोस्तों, वाकई ज़बरदस्त है। और एक चीज़ और मैं दिखाऊं, जब देखेंगे तो आप सरप्राइज हो जाएंगे। देखिए इस पीरियड में इनके पास कोई एफ एफ आई की एंट्री नहीं थी, लेकिन सितंबर 2022 आते आते 6.37% एफ एफ आई की होल्डिंग इनका इंक्रीज कर गया है दोस्तों, ठीक है, इनका इंक्रीज कर गया है। अब मैं लेके आया हूँ आपको इनके चार्ट पे। ये देखिए दोस्तों, डे फ्रेम का चार्ट लगा के रखा हूँ मैं। मैं आपको ये ऑल टाइम हाई था इनका, जो सॉरी ये मैं आपको ऑल टाइम हाई दिखाने के लिए मैं आपको एक बार चार्ट पर फिर से आपको लेके चलता हूँ, जो वीकली फ्रेम का चार्ट है। ये देखिए दोस्तों, ये वहाँ से काफ़ी करेक्शन हो चुका है और अपने रिसेंट हाई को जो दो बार इसी को टच किया यहाँ से, और जहाँ प्रीवियसली यहाँ से ब्रेकआउट लिया था, ये देखिए हेवी कंसोलिडेशन के बाद ब्रेकआउट लिया, अप गया, वापस आकर यहीं से एक ये प्राइस टच करके वापस चला गया और एक प्राइस यहाँ पर दिख रहा है कि वापस जा रहा है। तो हीरो टू जीरो को लेकर, क्योंकि स्मॉल कैप कंपनी है, या तो हीरो बना देगी आपको या फिर जीरो ही रख सकती है पाँच साल दस साल तक ना चले। तो दो हज़ार पाँच हज़ार के इन्वेस्टमेंट के अमाउंट से इंटर करके इसमें हीरो टू जीरो के लिए छोड़ सकते हैं आप। आने वाले अगर चला तो दस साल के अंदर आपको अच्छा खासा वेल्थ क्रिएट करके दे सकता है दोस्तों। दोस्तों अगर इन्वेस्ट करने से पहले अपना भी आप रिसर्च कर लेंगे, उसके बाद ही इन्वेस्ट करेंगे। दोस्तों ये वीडियो और एनालिसिस पसंद है प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर।